क्या थर्ड पार्टी ने आपको खून के आंसू रुलाया है? क्या थर्ड पार्टी की वजह से आपका जीवन बिखर गया है, आपका रिश्ता टूट गया है, कहीं ना कहीं दूरियां आ चुकी हैं और आप जानना चाहते हो क्या है इस थर्ड पार्टी की लाइफ में, क्या चल रहा है आपके पार्टनर और थर्ड पार्टी की लाइफ में। तो चलिए जानने की कोशिश करते हैं कि क्या कुछ कार्मिक्स हैं इस थर्ड पार्टी की लाइफ में या नहीं। सो हेलो एवरीवन, मैं Ritu Bhardwaj tarot reading 2190 से मेरे इस चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आशा करती हूँ आप सबका दिन अच्छा जा रहा होगा, आप सब लोग अपनी लाइफ में खुश होंगे, पॉजिटिव होंगे और आगे बढ़ रहे होंगे। सो जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, TIMELESS READING है। जितना भी पार्ट आपके साथ रेजोनेट करेगा उतना आपको रखना है, बाकी का छोड़ देना है। ओके, जेंडर वाइज रीडिंग नहीं होती है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। सबके लिए ये रीडिंग है, आप जिस भी जेंडर के हैं, आपके पार्टनर जिस भी जेंडर के हैं, इस रीडिंग को देख सकते हैं। एंड कार्ड्स के अंदर एनर्जीज होती है, सो प्लीज़ एनर्जीज़ के साथ कनेक्ट करने की कोशिश कीजिए। ओके, एनर्जीज़ को बीच में ब्रेक नहीं करना है, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना है। और अगर आपको कहीं से कहीं तक ज़रा भी पॉजिटिविटी का एहसास होता है और आपके साथ रेजोनेट करती है, सो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा एंड कमेंट बॉक्स के अंदर मैनिफेस्टेशन ज़रूर लिखिए। आप लोग क्या चाहते हैं अपनी लव लाइफ में, करियर लाइफ में, पर्सनल लाइफ में एंड प्रोफेशनल लाइफ में। ओके, सो ओके, शफलिंग मैंने ख़त्म कर ली है, तो चलिए शुरू करते हैं इस रीडिंग को। एक प्रेयर के साथ मैं इसे स्टार्ट करूंगी। इंस्टाग्राम, यूट्यूब एंड फेसबुक, आप किसी भी सोशल मीडिया पे जाके हमें ज्वाइन कर सकते हैं और रीडिंग्स देख सकते हैं। बेल आइकन्स को हिट कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाले नोटिफिकेशंस आप तक टाइम से पहुंच सके। और अगर आपको पर्सनल रीडिंग चाहिए तो कमेंट बॉक्स, डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर डिटेल्स दिए हुए हैं। So all the divine energies, I am happy, healthy, beautiful, smart and a powerful person. I want love, peace, money and success in my life. So all the divine energies, Bajrangbali universe angels, please viewers को बताइए क्या कुछ है इनकी लाइफ में। तो इस डेक से हम कोशिश करेंगे आपकी एनर्जीज पहले कनेक्ट करेंगे, फिर देखेंगे आपके पर्सन और थर्ड पार्टी के बीच में क्या चल रहा है। तो पहले कुछ आपकी एनर्जीज को यहाँ पर कनेक्ट करते हैं। ओके ओके सो फर्स्ट यहाँ आया है पॉलिटिक्स का card. Okay, so Gemini, Libra, Aquarius, Mithun, Tula, Kumbh राशि सबसे पहले अपीयर हुई है। Isolation, silence. Okay, so Gemini, Libra, Aquarius, Mithun, Tula, Kumbh राशि आई है। थंडरबोल्ट। ओके, Clinging to the past, mind, okay, sorrow, burden, fighting, transformation, existence, okay, creator, एक और ले लेते हैं, कंडीशनिंग। ओके, सो देखिए ये कार्ड्स आपकी एनर्जीज यहाँ पर दिखा रहे हैं। ओके, सो क्या बता रहे हैं ये कार्ड्स? देखिए क्या हुआ है कि आपकी लाइफ में बहुत बहुत ज़्यादा पॉलिटिक्स की गई है, बहुत ज़्यादा पॉलिटिक्स आपने झेली है अपनी लाइफ के अंदर, ठीक है। आपके आसपास कई लोग ऐसे हैं जिन्होंने आपके साथ बहुत गलत किया है, ठीक है, बहुत पॉलिटिक्स की है, आपकी जानकारी के बगैर भी पॉलिटिक्स की गई है, आपको पता भी नहीं है आपके पीठ पीछे पॉलिटिक्स हुई है, आपको पता भी नहीं है कि आपके आसपास के आपके अपने ही लोग हैं, ठीक है, जिन्होंने चेहरा बदल करके, बातें बदल करके, आपकी बात कुछ और, उनकी बात कुछ और, आपने आपके बारे में कुछ गलत बोला, कुछ इस तरीके की पॉलिटिक्स करके आप दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा झगड़े करवाए हैं। सो यहाँ पर पॉलिटिक्स के चलते आपने बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस की हैं, बहुत ज़्यादा इश्यूज़ आपकी रिलेशनशिप के अंदर मुझे यहाँ पर आते हुए दिखाई दे रहे हैं। सो डेफिनेटली आपके आसपास देखिए कौन ऐसे लोग हैं जिन्होंने चेहरा बदल करके आपकी ज़िंदगी बर्बाद की है, ठीक है। आ, किसी लोगों के साथ ये पास्ट हो सकता है, किसी के साथ ये प्रेजेंट चल रहा हो सकता है, ठीक है। आपको ये पता है कहीं ना कहीं कि आपके आसपास कहीं ना कुछ मतलब है, या तो आपके बहुत वेल विशर्स बन के ये सामने आते हैं कि हम आपके हैं और आप, हम आपके बारे में सब अच्छा सोच रहे हैं, आपसे चीज़ें निकलवा लेते हैं, आपसे दिल की बात निकलवा लेते हैं, आपसे बातें निकलवा लेते हैं, फिर उसको बिल्कुल नमक मिर्च लगा करके आपके पार्टनर को या आगे बता दी जाती है, जिसकी वजह से ये आप दोनों के बीच में डिफरेंसेस आ गए हैं, झगड़े हुए हैं, ठीक है। सो यहाँ पर डेफिनेटली यहाँ पे जो भी थर्ड पार्टी सिचुएशन है ना, वो बहुत भयंकर पॉलिटिक्स करती है, बहुत भयंकर पॉलिटिशियन है, ठीक है। उसको पता है कि कहाँ पर क्या पत्ता खोलना है, सो, दिमाग सारा टाइम उसका वहीं चलते रहता है, राइट। एंड उसके चलते आपकी लाइफ के अंदर बहुत ज़्यादा थंडरबोल्ट आपने देखा है, ठीक है। आप दोनों ने ब्रेक होते हुए देखा है अपना रिश्ता, ठीक है। आपने अपने सामने सब कुछ ख़त्म होते देखा है, आपकी आंखों के सामने आपका रिश्ता ख़त्म हो रहा है या हुआ है, राइट। सो वो चीज़ आपकी बर्दाश्त के बिल्कुल बाहर हो गई है, बिल्कुल बाहर हो चुकी है। आप लोग मतलब आइसोलेशन में जा चुके हो, रो रो के आपके आंसू तक सूख गए हैं, है ना। आपका दर्द आप किसी को बता नहीं पा रहे हो, आपकी परेशानी किसी को समझा नहीं पा रहे हो, है ना। आपने बिल, आप बहुत, आपने बिल्कुल ना साइलेंट मेंटेन कर लिया है, आप चुप हो गए हो। ये दुख दर्द आप ना आपके अंदर अंदर दब आपको खाए जा रहा है ये, इतना रुलाया है ना दिन रात इस तकलीफ़ ने आपको, इस थर्ड पार्टी ने इतना ज़्यादा परेशान कर दिया है आपको कि आप कहीं ना कहीं ना आपकी चीज़ें, आप आप ना, आपने चीज़ें अंदर दबा ली हैं, आप ना चुप हो गए हो, आप किसी से, आपको पसंद नहीं है अब ज़्यादा किसी से बात करना, आप अटक गए हो, रुक गए हो पास्ट में ना। ये जो भी चीज़ आपके साथ पास्ट में हुई है ना, आप वहाँ पे फंस के रह गए हो, दम घुट रहा है आपका, दिमाग बिल्कुल जकड़ चुका है, अकड़ चुका है, वहाँ से निकल नहीं पा रहे हो और समझ नहीं पा रहे हो कि क्या करें, किस तरीके से यहाँ से इस पास्ट से निकल पाएँ, इस दर्द से, इस दुख से निकल पाएँ। ये फीलिंग्स आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर रही है। आप कहीं भाग जाना चाहते हो, आप इससे छुटकारा चाहते हो ये थर्ड पार्टी से कहीं ना कहीं, क्योंकि यहाँ पर ना इसने आपके पास्ट को, प्रेजेंट को और फ्यूचर को सब कुछ ख़राब कर दिया है, सब कुछ बिगाड़ करके रख दिया है। सो इतना ना आपका दिमाग बिल्कुल जकड़ गया है, है ना, बिल्कुल पास्ट की एनर्जीज आपको छोड़ नहीं रही हैं, पास्ट में ही अटक गए हो आप। इस ये ये सिचुएशन जो भी आप दोनों, आप लोगों की लाइफ में आई है ना, उसने आपको अटका दिया है। आप बहुत ज़्यादा दुखी हो रहे हो, दर्द में हो, परेशान हो, एक बोझ है आपके सीने के ऊपर, एक ये जो दर्द है, ये परेशानी आपको बर्डन बन गई है, ये थर्ड पार्टी आपके लिए बर्डन बन चुकी है। इवन आप में से कई लोगों के लिए आपके पर्सन भी आपके लिए बर्डन बन चुके हैं, क्योंकि जिस तरीके की बातें आपसे बोली गई हैं, जो शब्द आपके लिए यूज़ किए गए हैं, वो आपको बोझ लगने लगे हैं। मतलब ये कहीं ना कहीं आपको ऐसा लग रहा है कि ये बोझ कब उतरेगा, ये थर्ड पार्टी कब ज़िंदगी से जाएगी, ठीक है। इवन आप में से अगर आपके पर्सन ने भी आपको बहुत परेशान किया हुआ ना, तो आप में से कई लोग ऐसे भी हैं जो चाहते हैं कि ये भी चले जाए आपकी लाइफ से, है ना, अब बर्दाश्त नहीं हो रहा। सो अगर हाँ तो ज़रूर नीचे लिखिएगा मूव ऑन, कि अगर आप मूव ऑन करना चाहते हैं इस रिलेशनशिप के से, ठीक है। सो यहाँ पर ये बोझ आपके सिर से नहीं उतर रहा है, आप अंदर ही अंदर अपने से लड़ाई कर रहे हैं, आपकी इनर बैटल चल रही है, आपकी खुद से लड़ाई चल रही है, आप कहीं ना कहीं चिड़चिड़े हो चुके हो, आप परेशान हो चुके हो, दुखी हो चुके हो, दुनिया से लड़के परेशान हो चुके हो, थर्ड पार्टी के लिए लड़के परेशान हो चुके हो, अपने खुद के पर्सन से आप दिन रात लड़ाइयाँ होती रहती हैं आपकी, है ना। सो, आपकी लाइफ इफ़ेक्ट हो रही है, आपकी पर्सनल लाइफ इफ़ेक्ट हो रही है, आपकी करियर इफ़ेक्ट हो रहा है, आप एक अलग जोन में जा चुके हो, आप कहीं ना आपके अंदर बहुत ज़्यादा बदलाव आ चुके हैं, ठीक है, आपके अंदर बहुत ज़्यादा चेंजेस आ चुके हैं, आप जैसे पहले थे वैसे अब आप बिल्कुल भी नहीं बचे हुए हो, है ना। आपकी ज़िंदगी पहले से बिल्कुल बिगड़ चुकी है, बर्बाद हो चुके हो आप, आपको नहीं समझ में आ रहा आप क्या करो। तो आपके लिए यहाँ पर गॉड का मैसेज आया है, डिवाइन का मैसेज आया है, सो क्लेम कीजिएगा क्रिएटर का कार्ड यहाँ पर, जो कि ये बताना चाह रहे हैं कि वो आपके साथ है। आपको बिल्कुल भी डरने की, घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आपके भगवान, आपके गॉड, यूनिवर्स, डिवाइन आपके साथ हैं, एंजल्स आपके साथ हैं, ठीक है। सो ये चीज़ भरोसा यहाँ पर ये क्रिएटर का कार्ड आपको दिला रहा है कि भरोसा रखो भगवान के ऊपर। देरी ज़रूर लग रही है, टाइम ज़रूर लग रहा है, लेकिन आपको न्याय ज़रूर मिलेगा, ठीक है। सो न्याय का वेट कीजिए, बिल्कुल आपके पास, ऊपर वाले के पास आपकी प्रेयर ज़रूर पहुंचेंगी एंड चीज़ें कहीं ना कहीं आप अपनी आंखों के सामने इस, इसका कर्मा देखोगे। सो अगर हाँ तो कर्मा क्लेम कीजिएगा यहाँ पर।
क्योंकि जिसने आपको दुख दिया है, तकलीफ़ दी है, वो कहीं ना कहीं आगे जा कर के उसको बैक ज़रूर होगा, उसके पास वापस कई गुना हो करके डिवाइन उसको ज़रूर भेजेगी। सो क्लेम ज़रूर कीजिएगा। मैं इस कार्ड को यहाँ रख लेती हूँ ताकि आपको एक पॉजिटिव एनर्जी आती रहे। तो उसके लिए क्या करना है, यहाँ पर गाइडेंस का कार्ड आया है। आपको अपनी एग्जिस्टेंस पे काम करना पड़ेगा, ठीक है। आप अपने को भूल चुके हो, आप अपने को बर्बाद कर चुके हो, आपने अपना प्रेजेंट, फ्यूचर, पास्ट सब कुछ ख़राब करके रखा हुआ है, ठीक है। आप ये नहीं हो, आप ये नहीं हो, आप अपनी एग्जिस्टेंस भूल चुके हो, आप खुद को भूल चुके हो, ठीक है। आप एक मैजिशियन हो, ठीक है, आप एक जादूगर हो। आपके आसपास कई ऐसी खुशियां हैं जिनको आप इग्नोर कर रहे हो, आपके आसपास कई ऐसे लोग हैं जो आपको अपना मानते हैं या आपको खुश देखना चाहते हैं, आप उनसे अलग हो चुके हो, ठीक है। यहाँ तक कि आपने खुद के अपने वजूद को कहीं ना कहीं इन लोगों के लिए ख़राब करके रखा हुआ है, राइट। आप अपने लिए सोच ही नहीं पा रहे हो। सो यहाँ पर क्रिएटर, यहाँ पे गॉड आपको गाइडेंस दे रहे हैं, बजरंगबली आपको गाइडेंस दे रहे हैं कि आपको अपनी एग्जिस्टेंस पे काम करने की ज़रूरत है। जैसे आप हो और स्ट्रांग हो जाओ, ठीक है। आपके लिए जो भी पॉसिबिलिटीज़ हैं आपकी लाइफ के लिए, करियर के लिए, आपको बेटर एक लाइफ देने के लिए, पैसा कमाने के लिए, या फिर आपको फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग करने के लिए, आपको इमोशनली स्ट्रॉन्ग करने के लिए, जो भी आपको ऐसा लगता है जो आपका प्रेजेंट और फ्यूचर जो बेटर कर सकता है, आपको अपनी एग्जिस्टेंस पर डेफिनेटली काम करने की ज़रूरत है। सेल्फ लव करो, ठीक है। आप आप अपनी ज़िंदगी इनके पीछे ख़राब कर रहे हो और आप अपने बारे में आपने सोचना बिल्कुल बंद करके रखा हुआ है। तो आपको सेल्फ लव करने की ज़रूरत है। ये गलत चीज़ नहीं है। अगर आप सेल्फिश हो जाते हो, सिर्फ अपने बारे में सोचते हो, सिर्फ अपनी ज़िंदगी के बारे में सोचते हो, सिर्फ अपने फ्यूचर, करियर, अपनी खुशियों के बारे में सोचते हो, तो ये बिल्कुल गलत नहीं है, क्योंकि ये ज़िंदगी आपकी है, ठीक है। कुछ कुछ इस तरीके के कुछ गलत लोगों की वजह से अगर आप अपनी ज़िंदगी बर्बाद करोगे तो ये इस चीज़ के लिए तो डिवाइन ने आपको नहीं भेजा है ना इस धरती के ऊपर। अगर इस दुनिया में आप आए हैं तो किसी मकसद से ही आए होंगे। आपकी लाइफ में कुछ ना कुछ ज़रूर आपके मकसद होगा जिसके लिए आप आगे बढ़ना चाहते हैं, जिसके लिए आप काम करना चाहते हैं, ठीक है। सो आपको कंडीशनिंग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, ठीक है। आपको समझना पड़ेगा कि आप आप ना ये इन इस इन इनके जैसे तो आप बिल्कुल भी नहीं हो, ठीक है। इनको ऐसा लगता है ना कि ये आपको बदल पाएंगे या आपको तोड़ पाएंगे या आपको बर्बाद कर पाएंगे, तो बिल्कुल भी नहीं। आप कंडीशनिंग करो अपनी, ठीक है, और आप इनके जैसे बिल्कुल भी नहीं हो, ये आपको समझ में आता ही और ये चीज़ आपको पता है, ठीक है। आप चाहकर भी इनके जैसे नहीं हो सकते हो, ये बहुत ही दुष्ट आत्माएं हैं, ठीक है। इनके जैसा कोई भी नहीं हो सकता और आप तो बिल्कुल नहीं हो, क्योंकि आपके ऊपर यहाँ पर डिवाइन की एनर्जीज आपके पास हैं, आप आप डिवाइन सोल हो। सो आपको भगवान के ऊपर भरोसा रखना पड़ेगा और अपनी कंडीशनिंग करने की ज़रूरत है, ठीक है। आप भेड़ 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 नहीं हो, आप एक शेर हो, ये चीज़ आपको महसूस करनी पड़ेगी और एग्जिस्टेंस पे काम करो, ठीक है। आपको भेड़ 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 बनाने की कोशिश की जा रही है, अपने हिसाब से हाँका जा रहा है, लेकिन वो नहीं करना है, ठीक है। आपको अपनी एग्जिस्टेंस पे काम करो, आप जो हो उसको पॉलिश करो, अपनी लाइफ में आगे बढ़ने की कोशिश करो, ठीक है, बेटर करने की कोशिश करो, क्योंकि जब आप चीज़ों को लेकर स्ट्रांग हो जाओगे, है ना, फिर किसी की हिम्मत नहीं हो सकती है कि आपको कोई टच कर सके, आपको कोई परेशान कर सके या आपको कोई रुला सके, आप अपनी हैप्पीनेस के ऊपर काम करो, अपने इमोशंस पे काम करो, एक कॉन्फिडेंस लेकर के आओ अपने अंदर कि आप आगे बढ़ सकते हो अपनी लाइफ में, इनके बगैर भी आपकी ज़िंदगी है, ठीक है। सो अब यहाँ देखते हैं कि क्या चल रहा है आपके पार्टनर और थर्ड पार्टी के बीच में, ठीक है। बने रहिएगा, देखते हैं क्या चल रहा है आपके पार्टनर और थर्ड पार्टी के बीच में। ओके, सो माइंड को स्टेबल कर लीजिए, राइट। चलिए देखते हैं क्या है थर्ड पार्टी और इनके पार्टनर के बीच में। ओके, क्वीन ऑफ पेंटिकल्स, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। Knight of pentacles, okay, high priestess, राशि सारी आ चुकी हैं, राशियों पे ध्यान नहीं देना है आपको। Emperor, okay, seven of cups, nine of sword, eight of cups, ten of wand, tower and wheel of fortune. चलिए जी, ओके, सो देखो यहाँ पर पहले तो मैं आपको बता दूं क्या चल रहा है आपके पार्टनर और थर्ड पार्टी के बीच में। तो सबसे प्यारा कार्ड यहाँ आया है व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड, ठीक है। सो यहाँ डेफिनेटली समय बदल रहा है, समय बदल रहा है। आपका बुरा वक्त ख़त्म होकर अच्छा शुरू होने वाला है और उनका अच्छा वक्त ख़त्म होकर बुरा वक्त शुरू होने वाला है। तो क्लेम कीजिएगा व्हील ऑफ फॉर्चून। क्या हो रहा है यहाँ पर देखिए, कार्ड्स क्या बता रहे हैं कि ये जो आपके पर्सन है ना, इनके अंदर ईगो बहुत है, ठीक है, इनके अंदर ईगो बहुत है और इस थर्ड पार्टी के अंदर मिस्ट्री बहुत है, काफ़ी कुछ राज है आपके इस थर्ड पार्टी के अंदर, कुछ ऐसी छुपी हुई बातें हैं जो आपके पार्टनर को नहीं पता चली हैं, लेकिन जैसे ही पता चलेंगी इनके ईगो के चलते ना ये चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी, मतलब रिश्ता ख़त्म हो जाएगा। यहाँ पर दोनों अपनी अपनी ऐट में बैठे हुए हैं, ये अपनी ऐट में है और ये अपनी, ठीक है, इन्होंने अपनी बातें छिपाई हुई है, उन्होंने अपनी, इनको अपना ये गुस्सा बहुत है। देखो आपके पार्टनर के अंदर ना गुस्सा बहुत है, बहुत ज़्यादा गुस्से वाले इंसान है ये। एंड जो ये थर्ड पार्टी है ये बहुत शातिर दिमाग की है, बहुत ज़्यादा चालू दिमाग, पॉलिटिशियन तो है ही, ठीक है, सो बहुत ज़्यादा शातिर दिमाग है। इसका दिमाग पूरे टाइम चलता रहता है कि क्या करे क्या ना करे, क्योंकि ये लालची बहुत है, इसके सपने बहुत बड़े बड़े हैं और ये अपने सपनों को पूरा करने के लिए ना ये किसी भी हद तक ये पार्टी जा सकती है, थर्ड पार्टी। अगर इसको दूसरों का सामान छीनना भी पड़े ना तो ये छीन लेगी। सो राइट, यहाँ पर क्या हो रहा है कि आपके Knight of pentacle and queen of pentacles. क्या हो रहा है, ये लालची है, ये सिर्फ पैसों को देखती है, इसको सिर्फ पैसा चाहिए अपनी लाइफ के अंदर। अब इसके लिए ये कुछ भी करने को तैयार है, किसी की भी ज़िंदगी में जहर घोल सकती है ये थर्ड पार्टी, किसी की भी ज़िंदगी बर्बाद कर सकती है। और क्या होगा यहाँ पर, कर्मा कैसा मिलने वाला है कि जैसे ही आपके पर्सन को चीज़ें इसके इसकी इसकी ये लालच पता समझ में आ जाएगा ना, जिस दिन इसको ये समझ में आ जाएगा कि ये इस अपने सिर्फ अपने अपने लालच की वजह से ये आपके पर्सन से जुड़ी हुई है और इसको सिर्फ अपने से मतलब है, आपके पर्सन से मतलब नहीं है। जिस दिन ये समझ में आएगा उसी दिन से ये कर्मा शुरू होगा। क्या कि आपके पार्टनर कहीं ना कहीं फाइनेंसेस रोक देंगे, इसको पैसा देने रोक देंगे, ठीक है। इसको कहीं ना कहीं समझ में आएगा कि अब यहाँ से पैसा तो मिल नहीं रहा, अब क्या करें, ठीक है। सो यहाँ पर उस टाइम पे ये थर्ड पार्टी बहुत ज़्यादा रोएगी, परेशान होएगी कि अब क्या करें, ठीक है, क्योंकि अब पैसों के लिए तो ये जुड़ी हुई थी थर्ड पार्टी, पैसा बंद कर दिया आपके पार्टनर ने, क्योंकि आपके पार्टनर को इसकी असलियत समझ में आ जाएगी, है ना। तो जैसे ही इसके दिल के राज आपके पार्टनर को पता चले, ये रोने, इसका जो दिन रात है ना, ये सिर्फ रोएगी, है ना। इसको समझ में आएगा कि ये होता है कर्मा। ये कर्मा जब वापस आता है ना तो इस तरीके से आता है कि आपकी ज़िंदगी में दिन रात का चैन छिन जाता है, राइट। सिर्फ दुख और नेगेटिविटी आपकी लाइफ में रह जाती है, है ना। और इस चीज़ का बोझ ना आपके पार्टनर अब उठा नहीं पा रहे हैं, इनको लग रहा है कि बस अब हो गया बहुत, अब नहीं, अब आगे हम नहीं चल सकते। तो ये खुद ही आपके पार्टनर जो है ना, ये खुद ही इस थर्ड पार्टी को कहीं ना कहीं अलग कर देंगे, या तो उसको भगा देंगे या खुद निकल जाएंगे इस रिलेशनशिप से, ठीक है। क्योंकि अब उनको समझ में आएगा धीरे धीरे करके कि इनकी ज़िंदगी ना अब अंधेरे की तरफ जा रही है, बर्बाद होती चली जा रही है इस थर्ड पार्टी की वजह से। तो एक मोमेंट ज़रूर आएगा जब इनकी लाइफ में टावर मोमेंट आएगा। सो जो टावर मोमेंट आपने देखा है ना, जो थंडरबोल्ट टावर मोमेंट आपने देखा है, वो इनको भी देखना पड़ेगा। ये होता है कर्मा, आप देख सकते हो, ठीक है। सो डेफिनेटली इनकी लाइफ में कर्मा बैक करेगा और जो इन्होंने किया है ना वो इनको भुगतना पड़ेगा। सो जो बोया है वो ही तो काटेंगे, यही तो कर्मा का खेल है। दिखेगा धीरे धीरे, ऐसा नहीं है कि आप बिल्कुल आपको आज ही दिखने लग जाएगा। जिस दिन इन इनके कर्म कटे, जिस दिन इनके लेखा जोखा बिल्कुल डायरी फुल ऊपर वाले की, जिस दिन ऊपर वाले की डायरी फुल हो गई ना इनके पापों से, उसी दिन इनका कर्मा इनको मिलना शुरू हो जाएगा, ठीक है। सो बिल्कुल यहाँ पर इनकी लाइफ में भी वही सब शुरू होगा जो आपने झेला है, ठीक है। यहाँ पर बहुत बर्बादी इनकी लाइफ में आने वाली है। सो बहुत बुरा कर्मा इन दोनों को झेलना पड़ेगा, स्पेशली थर्ड पार्टी को तो बहुत बहुत ज़्यादा देखना पड़ेगा, सब कुछ जो आपने देखा है उससे कई गुना देखना पड़ेगा, ठीक है। सो कहीं ना कहीं आपके पर्सन को भी गलतियों का एहसास होगा, उनको भी समझ में आएगा कि क्या चीज़ सही है क्या गलत, कौन सही है कौन गलत, कौन उनका अपना है कौन पराया, किसने उनको प्यार दिया किसने उनको धोखा दिया, ठीक है। सो कहीं ना कहीं ये चीज़ें ज़रूर आपके आपको आगे कनेक्ट करेगी, आपको देखने को मिलेगा कर्मा, राइट। लेकिन अगर आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं रीयूनियन, तो यहाँ पर टावर मोमेंट के बाद चांसेस हैं कि वो आपके पास वापस आएंगे रीयूनियन के लिए। सो, तब तक आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, ठीक है। तो आपके पास रीयूनियन के लिए अगर आप चाहते हैं तो रीयूनियन कमेंट बॉक्स में ज़रूर क्लेम कीजिएगा, क्योंकि थंडरबोल्ट के बाद, इस टावर मोमेंट के बाद वो आपको अप्रोच ज़रूर करेंगे, राइट। क्योंकि गलती का एहसास जो होता है ना, जब जब कर्मा चलता है ना तो अपने आप दिमाग में सही गलत समझ में आने लग जाता है, ठीक है। सो अगर आप उनको एक्सेप्ट करेंगे तो वो आपकी मर्ज़ी, नहीं करेंगे तो आपकी मर्ज़ी। अगर आप मूव ऑन करना चाहते हैं, आप नहीं चाहते हैं इस पर्सन को अपनी ज़िंदगी में, तो लिखिएगा मूव ऑन। अगर आप चाहते हैं कि आपकी लाइफ में कोई न्यू पार्टनर आए तो बिल्कुल मैनिफेस्ट कीजिएगा न्यू पार्टनर। तो चलिए, ये थे आज के कार्ड्स, ये थी आज की रीडिंग। आई होप आपके साथ रेजोनेट की होगी। सो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ओके, तो चलिए, खुश रहिए, सुरक्षित रहिए, पॉजिटिव रहिए। क्लेम ज़रूर कीजिएगा ट्रिपल वन बजरंगबली का, यूनिवर्स का, एंजल्स का थैंक यू ज़रूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा कि आप इस रीडिंग को कहाँ से देख रहे हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you and have a nice day.